जय हिंद दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपका हमारे यूट्यूब चैनल exam walaa में। और आज हम फिर से एक इम्पोर्टेंट टॉपिक कवर करने वाले हैं, ट्रिक से आपको याद कराने वाले हैं। और जो टॉपिक का नाम है वो विभिन्न रंगों के मिश्रण से बने रंग। ये टॉपिक जो है आपको आज की वीडियो में देखने को मिलेगा, ट्रिक से एक बार में याद हो जाएगी। इस टॉपिक से आपको मोस्टली जो है क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि कौन से रंगों से को मिलाने पर ये रंग बनेगा। एग्जाम्पल के तौर पर जैसे अगर पी क्वेश्चन आए कि पीला रंग किन दोनों रंगों के मिश्रण से बनता है, तो वहाँ पर आपका आंसर होगा लाल और हरा। तो इस टाइप के आपको क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। आज की वीडियो में आपको कंप्लीट जो है रंगों के बारे में बताने वाला हूँ एक ट्रिक से, केवल एक ट्रिक आपको याद रखनी है। सो वीडियो को अगर आपको अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में ही बेल आइकन ज़रूर दबा लीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो मैं आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां जाकर टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, वहां पर आपको सारी पीडीएफ मिल जाएगी। देखिए, ट्रिक सबसे पहले ये है कि आपको इस तरीके का केवल ये डायग्राम आपको याद रखना है, केवल ये डायग्राम जो आपको दिख रहा है, और इस डायग्राम के अलावा आपको और किसी भी ट्रिक की रिक्वायरमेंट नहीं है। केवल आपने अगर ये डायग्राम बना लिया तो आपको सब कुछ याद हो जाएगा आपका। तो चलिए देखिए, सबसे पहले इस डायग्राम को बनाना मैं सिखा देता हूँ, और ये कुछ कलर्स है। तो सबसे पहले हम डायग्राम बनाना सीखते हैं। तो देखिए, डायग्राम के लिए सबसे पहले आपको एक त्रिभुज बनाना है। ये देखिए, ये मैंने आपको त्रिभुज बनाया है। अब यहाँ पर आपको पता है कि तीन कलर होते हैं आपके फ़ोन में, एलईडी में आपने सुना होगा, एलईडी भी मिलती है आरजीबी लाइट, जिसे कलरफुल लाइट बोलते हैं। तो ये तीन ही कलर मोस्टली होता है जिन्हें हम आ, आ, पूरक रंग बोल सकते हैं मतलब, और बाकी जितने भी व्युत्पन्न होते हैं तो ये प्राकृतिक रंग है। आर लाल, जी हरा और बी ब्लू, ये तीन रंग होते हैं। अब देखिए, इनको यहाँ से स्टार्ट करना है, आर जी बी, कैसे? Anti clockwise, R G B, इसका मतलब हो गया लाल, इसका मतलब हो गया हरा और इसका मतलब हो गया नीला। ये तीन रंग हो गए। अब देखिए, आपको बीचों बीच में तो सफ़ेद रहेगा, सफ़ेद, ठीक है, बीचों बीच में क्या रहेगा? सफ़ेद। अब यहाँ पर लिखना है इन भुजाओं के बीच में। तो यहाँ पर देखिए एक ट्रिक है, हमारा सीएम कैसा होना चाहिए? यंग होना चाहिए। सीएम कैसा होना चाहिए भाई? यंग, जवान सीएम होगा, अच्छे आइडियाज़ लेके आएगा, हमारी प्रगति होगी। तो हमारा सीएम कैसा होना चाहिए? यंग। तो यहाँ से अब देखिए आपने इस त्रिभुज में आरजीबी लिखना यहाँ से स्टार्ट किया था, तो इसके जस्ट सामने मतलब इधर की साइड से, यहाँ से जस्ट सामने आपको इसके जस्ट सामने ये वाला यहाँ पर आपको लिखना है। तो यहाँ पर क्या लिखना है? सी एम कैसा होना चाहिए? यंग होना चाहिए। सब कुछ आपको एंटी क्लॉकवाइज लिखना है। R G B anti clockwise यहाँ से स्टार्ट किया। अब इसके जस्ट सामने से सी एम कैसा होना चाहिए? यंग होना चाहिए, और बीच में आपके सफ़ेद आएगा। केवल आपको इतनी सी ट्रिक याद रखनी है। चलिए अब चलते हैं हम फर्स्ट पेज पे। ये है ट्रिक आपकी। देखिए अब ये जो पीला रंग है ये किन किन के बीच में? हरे और लाल के बीच में। तो हरे और लाल का मिश्रण से जो रंग बनेगा वो बनेगा पीला। इसी तरीके से लाल और नीले के बीच में कौन सा रंग है? ये है मेजेंडा, एम मेजेंडा रंग का। तो लाल और नीले के मिश्रण से कौन सा रंग बनेगा? मेजेंडा। इसी तरीके से हरा और नीले के बीच में कौन सा, इनके बीच में कौन सा है? शान कलर का। सी मतलब शान, मतलब पिकॉक नीला जो होता है, हल्का नीला होता है, जो मोर का रंग होता है वैसा पिकॉक रंग नीला। तो हरा और नीले से कौन सा रंग बनता है? शान कलर का रंग बनता है, पिकॉक नीले कलर का रंग बनता है। तो इस तरीके से आपको याद रखना। और सफ़ेद तो भाई तीनों, तीनों के मिश्रण से सफ़ेद रंग बनता है, ये याद है। वाई किसके किसके बीच में? आर और जी। तो R plus G, R plus G कौन सा बनेगा? Yellow. R plus B red और ब्लू के बीच में कौन सा है? मेजेंडा। तो कौन सा बनेगा? Magenta. G plus B green और ब्लू के बीच में कौन सा रंग है? शान कलर का। तो कौन सा बनेगा? शान बनेगा। ये फॉर्मूला है। और सफ़ेद आर जी बी तीनों कलर के मिश्रण से ये बनेगा। तो देखिए अब सीधा चलते हैं ट्रिक पर, ट्रिक पर चलते हैं, सबको मिटा देते हैं। ये देखिए अब चलिए ट्रिक पे देखिए, मेजेंडा रंग, मेजेंडा, मेजेंडा जो है वो कहाँ पर है? ये रहा, लाल और नीला। तो मेजेंडा रंग कितना कैसे बनेगा? नीला प्लस लाल से कौन सा बनेगा? मेजेंडा। पीले की बात करते हैं, पीला। देखिए पीला रंग किस किस के बीच में? ग्रीन और रेड के बीच में। तो हरा रंग और लाल रंग, हरा प्लस लाल से कौन सा बन, रंग बनेगा? येलो। और लास्ट पीकॉक जो नीला है, ये रहा पीकॉक नीला, ये ग्रीन और ब्लू के बीच में, तो हरा और नीले रंग के मिश्रण से कौन सा बनेगा? पीकॉक नीला रंग बनेगा। तीन हो गए। अब देखिए बात करते हैं सफ़ेद कलर की। तो सफ़ेद रंग मैंने आपको बताया भाई आर जी बी होता है, तीनों रंगों के मिश्रण से क्या बनेगा? सफ़ेद बनेगा। तो पहला तो आपको ये रखना है आर आर जी बी, तीनों रंगों के मिश्रण से क्या बनेगा? सफ़ेद। ठीक है। अब इसमें काफ़ी काफ़ी बार ऐसे पूछ लेता है कि ये तीनों रंग नहीं देता है और ये बीच वाले जो है इनको रंगों को दे देता है, ये रंग। तो देखिए मेजेंडा किस किस से बना हुआ है, किस किस से बना हुआ है ये मेजेंडा? आर और बी से तो बना हुआ ही है ही। कौन सा मिसिंग है? जी। तो ये लो, मतलब ये जो है ये आमने सामने के रंग को बनाता है। मेजेंडा प्लस ग्रीन क्या हो जाएगा? वाइट। इसी तरीके से आमने सामने ब्लू प्लस येलो क्या हो जाएगा? वाइट। इसी तरीके से शान प्लस रेड क्या हो जाएगा? वाइट। तो इस तरीके से देखिए सफ़ेद रंग, सफ़ेद रंग पीला और इसके सामने नीला, तो पीला और नीला बनके क्या बनाएगा? सफ़ेद रंग बनाएगा। इसी तरीके से हरा और मेजेंडा क्या बनाएगा? सफ़ेद रंग बनाएगा। लाल और शान कलर क्या बनाएंगे? सफ़ेद रंग बनाएंगे। तो केवल आपको ये ट्रिक याद रखनी है और आपको ये पूरे जो है रंगों का कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। सो आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन दबाना ना भूलें। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसी और ट्रिकों के साथ में।